Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 7 नवंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है, जो अपनी जुबा से अपनी मेहनत का जिक्र नहीं करते उनका जिक्र एक दिन सबकी जुबा पर होता है। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, in which state tribal dance festival has started? किस राज्य में जनजाति नृत्य महोत्सव शुरू हुआ है? तो ये हुआ है छत्तीसगढ़ के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने दीप प्रज्वलित करके राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का भी शुभारंभ किया है और राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य जो महोत्सव है इसके अंदर भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के आदिवासी नृत्य समूह भाग लेंगे। राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का जो मुख्य आकर्षण है ये मंगोलिया, टोंगो, रूस, इंडोनेशिया, मालदीव और मोजाम्बिक सहित अन्य देश इस कार्यक्रम के अंदर भाग लेने वाले हैं। और ये जो फेस्टिवल है ये दो श्रेणियों में कई प्रतियोगियों जो प्रतियोगिताएं हैं ये होने वाली हैं और जो विजेता है उनको 20 लाख के पुरस्कार दिए जाएंगे। और इस पुरस्कार में पहले, दूसरे और तीसरे विजेताओं को जो है 5 लाख, 3 लाख और 2 लाख के जो नगद पुरस्कार है ये शामिल है। और राज्य के 42 जनजातीय समुदायों का जो संगठन है ये छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज ने कांग्रेस सरकार पर जनजातियों के आरक्षण अधिकारों की रक्षा करने में विफल रहने का आरोप लगाते हुए नृत्य महोत्सव का बहिष्कार करने की घोषणा की है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, Who has been appointed as the ambassador of India in FIFA 2022? FIFA 2022 में किसे भारत का एम्बेसडर बनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बनाया गया है रणवीर सिंह को। 20 का करेक्ट आंसर है। रणवीर सिंह को फीफा वर्ल्ड कप की ओर से सेमीफाइनल मैच में भाग लेने के लिए नियम जो निमंत्रण भेजा गया है और साथ ही वो फीफा में इंडिया को रिप्रेजेंट भी करेंगे। रणवीर सिंह को फीफा विश्व कप की ओर से इंडिया का एम्बेसडर बनाया गया है। वो इस विश्व स्तर के टूर्नामेंट में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे और फीफा विश्व कप फाइनल में मौजूद रहेंगे, जहां वो कई फुटबॉल आइकनों के साथ चर्चा करते हुए दिखाई देंगे। रणवीर सिंह ने अबू धाबी में आयोजित हुए एनबीए खेलों में भाग लिया था। रणवीर सिंह को साल 2021 में भारत में एनबीए का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। तब से उन्हें अक्सर दुनिया भर के प्रमुख एनबीए कार्यक्रमों में भाग लेते हुए दिखा जाता है।
टॉप ब्रांड एम्बेसडर्स को हम रिवाइज करें तो जो पिंटोला है इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सूर्य कुमार यादव। फायर बोल्ट के जो ब्रांड एम्बेसडर है ये बने हैं विजय देवरकोंडा। युवराज सिंह जो है ये ब्रांड एम्बेसडर बने हैं T twenty world cup for the blind. Bandhan bank ने अपॉइंट किया है सौरव गांगुली को। ओमारा डेट्स रॉप्स जो है इन इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अमिताभ बच्चन। इसके बाद में बात करें वोकारो, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Ajay Devgan. Gulf Oil appoints Smriti Mandhana as its brand ambassador. Third number question है, which country has launched a lab module named Mengtian for its space station? किस देश ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मैंगटियन नामक लैब मॉड्यूल्स लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये किया है चाइना ने। सी इसका करेक्ट आंसर है। चीन ने हाल ही में निर्माणाधीन अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मैंगटियन नामक एक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है और इसके लिए चीन ने अपना आखिरी लैब मॉड्यूल निर्धारित कक्षा में भेज दिया है और अब तक तीन मॉड्यूल भेजे जा चुके हैं और इन सभी को वहां असेंबल किया जाएगा, जिसके बाद में चीनी स्पेस स्टेशन पूरी तरह बनकर तैयार हो जाएगा। दक्षिण चीन के हैनान में वेनचोंग स्पेस लॉन्च साइट से इसे रवाना किया गया है। इसके बाद चीन अपना टी आकार का पहला और स्थायी स्पेस स्टेशन बनाने की आखिरी तैयारियां पूरी कर लेगा। चाइना की हम बात करें तो चाइना जो है ये एशिया कॉन्टिनेंट में स्थित है और इसकी कैपिटल बीजिंग है, करेंसी है रेनमिनबी और प्रेसिडेंट यहाँ के हैं शी जिनपिंग। जो चाइना और इंडिया के बीच में जो इंटरनेशनल बॉर्डर है तो उस लाइन को बोला जाता है मैकमोहन लाइन। और जो चाइना की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है यांगत्से जो रिवर है ये 6300 किलोमीटर लंबी है और ये एशिया की भी सबसे लॉन्गेस्ट रिवर में से एक है। फोर नंबर क्वेश्चन है, which country will assume the presidency of the United Nations Security Council? कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये करने वाला है घाना। बीस का करेक्ट आंसर है। पश्चिम अफ्रीकी देश घाना संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की घूर्णन मासिक अध्यक्षता ग्रहण करता है और नवंबर 2022 के महीने के दौरान घाना परिषद की बैठकों गोद लेने, बहस और परामर्श की अध्यक्षता करेगा और इसके अधिकार के तहत संयुक्त राष्ट्र के अंग के रूप में अपनी क्षमता में सुरक्षा परिषद का प्रतिनिधित्व करेगा।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में घाना विशेष रूप से अफ्रीका महाद्वीप पर सतत और समावेशी विकास के लिए वैश्विक शांति और सुरक्षा बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। यह बढ़ते युवा उभार, गरीबी, जलवायु परिवर्तन और लचीला संस्थानों की अनुपस्थिति से जुड़े अंतर्निहित कारणों और संघर्ष के चालकों को पूरी तरह से संबोधित करके होगा। घाना 1 जनवरी 2022 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में फिर से शामिल हुआ है और ये तीसरी बार है जब घाना परिषद में एक अस्थायी सीट पर कब्जा कर रहा है। घाना को पहली बार उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस तक परिषद में सेवा देने का अवसर दिया गया था और जनवरी 2006 दिसंबर 2007 की अवधि के लिए वापस आ गया था। फाइव नंबर क्वेश्चन है where has the forty one Sharjah International Book Fair started इकतालीसवें शारजाह अंतर्राष्ट्रीय जो पुस्तक मेला है, इसका शुभारंभ कहाँ पर हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये हुआ है यूएई के अंदर 20 का करेक्ट आंसर है। संयुक्त अरब अमीरात में शारजाह में इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला 2022 शुरू हो रहा है और इसका आयोजन शारजाह प्रदर्शनी केंद्र में किया गया है। और इस वर्ष मेले की जो थीम है, ये रखी गई है स्प्रेड द वर्ड और पुस्तक मेला 13 नवंबर तक चलेगा। मेले में जो प्रवेश है, ये निःशुल्क है और भारत सरकार का प्रकाशन विभाग अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में अपने प्रकाशनों को प्रदर्शित करेगा और मेले में विश्व के जाने माने पुस्तक विजेता लेखक, बुद्धिजीवी और अन्य साहित्यकार भाग ले रहे हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है which company has acquired AI avatar startup Alter किस कंपनी ने एआई अवतार स्टार्टअप अल्टर का अधिग्रहण किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है, ये किया है गूगल ने। सी इसका करेक्ट आंसर है। गूगल ने अवतार की दुनिया में एक कदम और आगे बढ़ाया है और दिग्गज टेक कंपनी ने artificial intelligence based avatar startup Alter को खरीद लिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक देखें तो सर्च इंजन कंपनी ने ये सौदा 100 मिलियन डॉलर लगभग 824 करोड़ रुपए में पूरा किया है और ऑल्टर सोशल मीडिया यूजर्स को अपनी वर्चुअल पहचान बनाने के लिए एआई के ज़रिए अवतार बनाने की सुविधा देता है। गूगल ने यह अधिग्रहण लगभग दो महीने पहले पूरा किया है और हालाँकि दोनों में से किसी भी कंपनी ने खुले तौर पर इस बात का खुलासा नहीं किया है। अवतार स्टार्टअप कंपनी ऑल्टर के निवेशकों की बात करें तो इनमें प्ले वेंचर्स, रूश वेंचर्स और ट्विटर शामिल है।
सेवन नंबर क्वेश्चन है which country's police has celebrated its third raising day किस देश की पुलिस ने अपना तीसरा स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये मनाया है लद्दाख की पुलिस ने 20 का करेक्ट आंसर है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कानून एवं व्यवस्था बनाने के साथ लोगों के सुख दुख के साथ ही लद्दाख पुलिस ने अपना तीसरा स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया है और जिला पुलिस चोगलमसर में हुए कार्यक्रम के दौरान लद्दाख पुलिस ने अपनी ताकत को बढ़ाने वाले आधुनिक हथियारों, उपकरणों के साथ आसमान से निगरानी करने वाले ड्रोन व राहत एवं पुनर्वास कार्यों में इस्तेमाल होने वाली मशीनें प्रदर्शित की है। और लद्दाख पुलिस का जो गठन है, ये इकतीस अक्टूबर 2019 को लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद में हुआ था और तीन सालों के अरसे में लद्दाख में पुलिस को मज़बूत बनाने की दिशा में सराहनीय कार्य हुआ है। एट नंबर क्वेश्चन है who has launch the world's most powerful rocket किसने दुनिया का सबसे शक्तिशाली जो रॉकेट है, इसे लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया है स्पेस एक्स ने ए इसका करेक्ट आंसर है। एलन मस्क की जो कंपनी है स्पेस एक्स इन्होंने दुनिया के सबसे शक्तिशाली सक्रिय रॉकेटों में शुमार फॉल्कन हैवी को लॉन्च किया कर दिया है और इसमें अमेरिकी स्पेस फोर्स के सैटेलाइटों को भी भेजा गया है। रॉकेट फ्लोरिडा स्थित नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट पर जो है लॉन्च किया गया है और U S S F forty four नाम के एक गुप्त मिशन में अमेरिकी नौसेना के लिए सैटेलाइटों को अंतरिक्ष में ले जाया गया है और स्पेस एक्स ने कहा है कि रॉकेट के बूस्टर अलग होने के बाद फ्लोरिडा में कैंप कैनावेरल वायुसेना स्टेशन पर कंपनी के लैंडिंग जोन वन और टू पर उतरे। नाइन नंबर क्वेश्चन है, in which state the world's largest manuscript library is being built? किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बनाया जा रहा है गुजरात के अंदर। 20 का करेक्ट आंसर है। गुजरात में बन रहा है विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है और गुजरात में शंखेश्वर के श्रुति तीर्थ प्राच्य विद्यापीठ में मानविकी, व्याकरण, विज्ञान, धर्म, संस्कृति, आध्यात्म आदि विषय में जुड़ी प्राचीन पांडुलिपियों के संकलन और संरक्षण का कार्य किया जा रहा है, जिसमें 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा की लागत आने का अनुमान है। पांडुलिपियों के संरक्षण के लिए यहाँ चातुर्मास से कर रहे तपागच्छीय जैन मुनिश्री हेमश्रमण विजय गणिवर्य ने ये जानकारी देते हुए बताया है कि विद्यापीठ में पच्चीस हजार से अधिक पांडुलिपि उपलब्ध है और अब तक दस हजार से अधिक पांडुलिपियों का संरक्षण और संशोधन किया जा चुका है।
टेन नंबर क्वेश्चन है which country's prime ministers has honoured Edward M Kennedy with the Friends of Liberation War Award? किस देश के प्रधानमंत्री ने एडवर्ड एम कैनेडी को फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वॉर सम्मान से नवाजा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बांग्लादेश, इसका करेक्ट आंसर है। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने बांग्लादेश की मुक्ति में योगदान के लिए ढाका में पूर्व अमेरिकी सीनेटर एडवर्ड एम कैनेडी को मरणोपरांत प्रतिष्ठित फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वॉर सम्मान से सम्मानित किया है और ये सम्मान उनके बेटे Edward M Ted Kennedy junior को सौंपा गया है। कैनेडी सीनियर ने 1971 के मुक्ति संग्राम के दौरान अमेरिकी सरकार की भूमिका के बावजूद निर्दोष बंगाली लोगों पर पाकिस्तान के द्वारा किए गए नरसंहार के खिलाफ एक साहसिक कदम उठाया था और कैनेडी सीनियर ने युद्ध समाप्त होने तक पाकिस्तान को सैन्य और आर्थिक सहायता पर रोक लगाने के लिए कड़ी मेहनत भी की थी। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, किसे देश के सबसे सतत तेल और गैस कंपनी के रूप में मान्यता मिली है? तो ये बीपीसीएल को मिली है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य की लक्ष्मी भंडार योजना को स्कोच पुरस्कार मिला है? तो इसका करेक्ट आंसर है वेस्ट बंगाल की ये जो योजना है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में स्थित मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये है राजस्थान के अंदर। फोर नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य में स्थित रानीपुर देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना है? तो ये स्थित है उत्तर प्रदेश के अंदर। फाइव नंबर क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा दो हेलीपैड लॉन्च किए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये लॉन्च किए गए हैं लद्दाख के अंदर। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के पहले डेटा सेंटर का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये ग्रेटर नोएडा के अंदर किया गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, किसने अपनी नई पुस्तक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ इंडिया का जो एशिया है इसका विमोचन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा रेने नाबा ने ये किया है, ए इसका करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, यूएनएचसीआर की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में कितने मिलियन लोग जबरन विस्थापित किए गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा 103 जो मिलियन लोग हैं इन्हें जबरन विस्थापित किया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर किया जाएगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, कहाँ की नम्मा मेट्रो रेल ने WhatsApp पर क्यूआर टिकट सेवा शुरू की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बेंगलोर के अंदर शुरू हुई है।
और ये था पांच नवंबर का StudyGlows क्वेश्चन। न्यायमूर्ति यूयू ललित के बाद भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने पदभार जो है ये ग्रहण करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये करने वाले हैं जस्टिस धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। बीस का करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows question. ICC player of the month जीतने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। यह हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल होंगे। I hope आपको सेशंस पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.